नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसी टेक्निक, एक ऐसे pranayama के बारे में जो स्पेशली उन लोगों के लिए फ़ायदेमंद है जिनको हार्ट में ब्लॉकेज है। किसी तरह की उनको हार्ट में ब्लॉकेज हो, सिकुड़न सी महसूस होती हो, जकड़न लगती हो, तो ये pranayama, ये ब्रीदिंग टेक्निक उन लोगों के लिए बहुत ही लाभकारी होने वाली है। तो आपको पहले ये देखना है कि जिन भी लोगों को आप जानते हो, आपके दोस्त हो सकते हैं, आपके कोई जानकार हो सकते हैं, उनको भी आप इस वीडियो को शेयर करके बताएं। तो अगर आपको अपने छाती के लेफ़्ट साइड में किसी तरह की जकड़न महसूस होती है, कोई सिकुड़न महसूस होती है, हंसते हुए खांसते हुए ऐसा लगता है कि कुछ प्रेशर सा पड़ रहा है, तो ये कुछ सिम्टम हो सकते हैं कि आर्टरीज में किसी तरह की कुछ ब्लॉकेज हो सकती है। लेकिन अगर आपने टेस्ट करवा लिया है और टेस्ट में क्लियर हो गया है कि आपके हार्ट में ब्लॉकेज है, तो अगर ब्लॉकेज डायग्नोस हो गई है लेकिन अब आपने ऑपरेशन नहीं कराया है, आपने किसी तरह का कुछ सर्जरी नहीं कराई है, तो इस pranayama से, इस ब्रीदिंग टेक्निक से आपको बहुत लाभ होगा। इसको नियमित रूप से खाली पेट आप सुबह करें। और अगर आपका ऑपरेशन हो गया, आपने सर्जरी करा ली है, आपने स्टेंट डलवा लिया है या किसी तरह का ट्रीटमेंट ले लिया है डॉक्टर के साथ, तो इस टेक्निक को ना करें क्योंकि किसी सुपरविजन में करना ज़्यादा बेहतर होगा। लेकिन फिर भी इस वीडियो के अंत में एक सिंपल बेसिक टेक्निक है कि अगर आपका ऑपरेशन भी हो गया है तो भी आप इस ब्रीदिंग टेक्निक को कर सकते हैं, उसमें कोई नुकसान वाली बात नहीं है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो इस ब्रीदिंग टेक्निक को करने से पहले सबसे पहला काम क्या करना है कि आपको इसे सुबह करना ज़्यादा बेहतर होगा। तो ट्राई करिए कि सुबह उठने के बाद जब आप अच्छे से फ्रेश हो जाएं, आपका पेट पूरा क्लियर हो जाए, उसके बाद ही आप इस ब्रीदिंग टेक्निक को करें। और इसको करने से पहले आप सूक्ष्म व्यायाम कर लें। गर्दन, कंधे, कमर, घुटने, पैर, आपके जॉइंट्स को अच्छे से मूवमेंट दे लें, जिससे कि आपको शरीर थोड़ा सा हल्का लगे और बैठने में आसानी हो। सूक्ष्म व्यायाम कौन सा करना है, कैसा करना है, इसके लिए भी हमने एक वीडियो बनाई हुई है। ये वीडियो देख करके भी आप सूक्ष्म व्यायाम कर सकते हैं। तो अब हम मान लेते हैं कि आपने सूक्ष्म व्यायाम कर लिया है और अब आप इस टेक्निक को करने के लिए तैयार हैं। तो दो आसन में आप इसको बैठ के कर सकते हैं। एक तो ये जिसमें मैं अभी बैठा हूँ, ये है अर्ध सिद्धासन। इसको कैसे लगाना है, पहले दोनों पांव सामने ऐसा रखिए, अपने लेफ्ट फुट को फोल्ड करके लाइए और अपनी हील को मूलाधार, गुदा द्वार और जननेंद्री के बीच में जो एक पॉइंट है वहाँ पर इसको टच करिए और उसके बाद दूसरे फुट को भी उसी हील के साथ एक लाइन में रखिए। घुटनों में बराबर दूरी होने के साथ साथ घुटने ज़मीन के पास चले जाएंगे और ये हो जाएगा अर्ध सिद्धासन, जो कि एक आसन हो गया। दूसरा, वज्रासन में भी आप इस pranayama को कर सकते हैं। अगर आपको वज्रासन में बैठने में कोई तकलीफ नहीं होती, कोई दर्द नहीं होता, घुटने बिल्कुल ठीक हैं, तो वज्रासन में भी बैठिए, बहुत लाभकारी होगा। तो वज्रासन में कैसे बैठना है आइए देखते हैं। तो दोनों पांव सीधे रख के दंडासन में आ जाएंगे। तो दो तरीके से आप इसमें आ सकते हैं। एक तो दोनों ही लेग्स एक साथ फोल्ड करके आप बैठ सकते हैं, और दूसरा एक एक करके लेग्स को फोल्ड करके आप बैठ सकते हैं। और पीछे से पांव कैसे होंगे ज़रा ये भी समझ लेते हैं। तो आपके पैर का अंगूठा मिला होगा, दोनों हील साइड में, और उसके ऊपर आप बैठेंगे। आगे से यदि देखें तो आपके घुटने मिले हुए होंगे, घुटनों के बीच में कुछ भी डिस्टेंस नहीं रखना है, आपको घुटने मिलाकर रखने हैं। दोनों हाथ अपनी जंघाओं पर आपकी थाइस के ऊपर रख देंगे, एल्बो शोल्डर्स को रिलैक्स रखेंगे। कुछ सेकंड के लिए अपनी श्वास पर अपने ध्यान को लेकर के आएंगे। बंद आंखों के साथ आती जाती श्वास को देखेंगे। एक से दो मिनट अपनी श्वास को इस तरह से देखने के बाद आपका मन थोड़ा शांत हो जाएगा, शरीर स्थिर हो जाएगा, तो आप बिल्कुल तैयार होंगे इस टेक्निक को करने के लिए। अब इस टेक्निक में क्या है, सबसे पहला काम है मुद्रा का। तो एक मुद्रा है जिसे हम कहते हैं चिन्मय मुद्रा। ये चिन्मय मुद्रा डायरेक्टली टारगेट करती है आपके हार्ट रीजन को, the central part of the chest को। तो मुद्रा कैसी है, अपने हाथ को इस तरह से खोलकर रखेंगे, आपकी इंडेक्स फिंगर और थंब को, tip of the index finger and tip of the thumb को मिलाएंगे। बाकी तीनों उंगलियां जो सीधी हैं उसको ऐसे फोल्ड करिए और दोबारा फोल्ड करिए, तो ये इस तरीके से मुद्रा होगी। इसको हम दोबारा समझते हैं। पूरा हाथ खोला, इंडेक्स फिंगर और टिप ऑफ द थंब को मिलाया, बाकी उंगलियों को यहाँ फोल्ड किया और फिर से फोल्ड कर दिया। तो ये इस तरीके का एक लॉक की तरह बन जाएगा। ये यहाँ नहीं आनी चाहिए। फोल्ड एंड फोल्ड, ये मुद्रा। अगर हम इस हाथ से भी देखें ये मुद्रा। अब ये मुद्रा लगाने के बाद इसको ऐसे ही होल्ड करके रखना है और अपने घुटनों के ऊपर रख लेना है। तो आप वज्रासन में भी इसे कर सकते हैं और जैसा कि मैंने पहले बताया अर्ध सिद्धासन में भी इसे कर सकते हैं। तो जिसमें आप ज़्यादा कंफर्टेबल फील करें उसमें आप करिए, ज़बरदस्ती नहीं करना है। और अगर इन दोनों आसन में भी आपको लगता है कि नहीं हो पा रहा है, ऐसे बैठना मुश्किल हो रहा है, तो आप कुर्सी पर बैठ के भी कर सकते हैं, सोफ़ा पर बैठ के भी कर सकते हैं, बेड पर बैठ के भी कर सकते हैं, दोनों लेग्स को स्ट्रेट रख के भी कर सकते हैं। अगर ये करना मुश्किल होता है, ये करने में तकलीफ होती है, तो इसमें नहीं करना। लेकिन मुद्रा में कोई ऑप्शन नहीं है, आपको मुद्रा ऐसे ही लगानी है और जब तक पूरा टेक्निक कंप्लीट ना हो जाए हाथ को इसी मुद्रा में रखना है, क्योंकि मुद्रा बहुत ज़रूरी है। मुद्रा की वजह से ही प्राण उस सेंटर में जा कर के अपना काम कर पाता है। तो हमने चिन्मय मुद्रा लगा ली, घुटनों के ऊपर दोनों हाथ रख लिए, एल्बो शोल्डर्स को रिलैक्स रखेंगे, कमर गर्दन सीधी रखेंगे और अब यहाँ से हमारी टेक्निक शुरू होती है। तो यहाँ पर आता है एक अनुपात, एक तरह की रेशो, ब्रेथ की एक रिदम, one is to four is to two. तो आपको एक हिस्सा श्वास भरना है, चार हिस्से श्वास को रोक कर रखना है, दो हिस्से श्वास को धीरे धीरे बाहर खाली करना है। एक बार फिर समझते हैं, एक अनुपात चार अनुपात दो। एक अनुपात चार अनुपात दो का क्या मतलब है कि यदि आपने चार से पाँच सेकंड लिए श्वास को भरने में, तो उसको चार से गुणा कर दिया। अगर हम एक अनुपात चार की बात कर रहे हैं तो चार हिस्से गुणा कर दिया और उसको होल्ड करके रखेंगे, उसको रोक करके रखेंगे। तो अगर हमने चार सेकंड में श्वास भरी है तो सोलह सेकंड श्वास को रोक कर रखेंगे। अगर हमने श्वास भरने में तीन ही सेकंड लिए तो बारह सेकंड श्वास को रोक कर रखेंगे। अगर हमने पाँच सेकंड श्वास भरने में लिए तो बीस सेकंड हम श्वास को रोक कर रखेंगे। अब एक अनुपात चार अनुपात दो, तो दुगना समय लेंगे श्वास को बाहर छोड़ने में। अगर हमने पाँच सेकंड लिए श्वास को भरने में तो दस सेकंड लेंगे श्वास को बाहर छोड़ने में। चार सेकंड लिए हैं श्वास भरने में तो आठ सेकंड लेंगे श्वास को बाहर छोड़ने में। इस तरीके से आप अपनी नेचुरल ब्रीदिंग कैपेसिटी को one is to four is to two के साथ आ, मिलाते हुए इसको कर सकते हैं। अब एक बार उज्जयी पैटर्न को समझते हैं, उज्जयी ब्रीदिंग टेक्निक। तो जब हम श्वास भर रहे हैं, गले की मांसपेशियों को थोड़ा सा संकुचित करते हुए श्वास को अंदर जाने देना है, जिससे कि उज्जयी ब्रीदिंग हम कर पाएंगे। एक हल्के सी फ्रिक्शन फील होगी, हल्का सा श्वास का स्पर्श आपको गले में महसूस होगा जब आप श्वास को अंदर लेकर के जा रहे हैं। अब इसकी आवाज़ कैसे होगी? तो जब आप हल्के से संकुचन के साथ श्वास भरते हैं और बाहर छोड़ते हैं तो इसको हम बोलते हैं उज्जयी ब्रेथ। इस तरीके से आपको इस pranayama के अंदर श्वास को अंदर और बाहर लेकर के जाना है। अगर ये ना भी हो पाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप नॉर्मल ही करिए, लेकिन अगर आप इस टेक्निक को जानते हैं तो और ज़्यादा लाभ के लिए आप उज्जयी ब्रीदिंग कर सकते हैं। तो सबसे पहला काम चिन्मय मुद्रा, एल्बो शोल्डर्स को रिलैक्स रखेंगे, कमर गर्दन रिलैक्स रखेंगे और अपनी जिह्वा को भी तालू के साथ जोड़ कर रखेंगे और मुख बंद रखेंगे। जिह्वा को तालू के साथ जोड़ कर रखेंगे। One is to four is to two, एक अनुपात चार अनुपात दो आपको श्वास लेनी है। इस तरीके से आप सात बार इसे करेंगे और सात बार पूरे हो जाने के बाद धीरे से अपनी उंगलियों को खोल देंगे, पलट कर ही इसी तरह से रखेंगे और एक मिनट तक आंखें बंद करके शांत बैठेंगे और अपनी आती जाती श्वास को देखेंगे। एक अनुपात चार अनुपात दो इस रेशो के साथ सात बार आपको इसे करना है। सात बार पूरा होने के बाद थोड़ा सा रेस्ट करिए और फिर से एक राउंड करिए, फिर थोड़ा सा रेस्ट करिए और फिर से एक राउंड करिए। ऐसे तीन बार आपको साथ साथ रिपीटिशन के साथ इसे करना है। तो हो सकता है कि अभी भी आप में से कुछ लोगों को डाउट हो, तो एक बार फिर से मैं इसको समझा देता हूँ। जब आपने एक हिस्सा श्वास भरा, चार हिस्से रोक कर रखा, दो हिस्से उसको बाहर छोड़ा, जैसे ही आपने श्वास को बाहर छोड़ा फिर से एक अनुपात चार अनुपात दो, यानी कि श्वास जैसे ही खाली करी, एक हिस्सा श्वास भरा, चार हिस्से रोका, दो हिस्से बाहर, एक हिस्सा भरा, चार हिस्से रोका, दो हिस्से बाहर। इसकी कंटिन्यूएशन एक लूप की तरह आपको सात राउंड तक करना है। श्वास बाहर छोड़ने के बाद रोक कर नहीं रखना है।
इस रेशो का ध्यान रखिए, ये एक सिस्टमेटिक तरीके से इसीलिए डिज़ाइन की गई है कि इसका कुछ पर्पस है। तो इसको आप बदलेंगे तो लाभ तो होगा नहीं और कुछ नुकसान अगर हो जाए तो कह नहीं सकते। तो ट्राई करिए कि आप इसको इसी तरीके से करेंगे तो आपको ज़रूर से बहुत लाभ होने वाला है। और सुबह करेंगे तो और अच्छी बात है, जहाँ पर खुली हवा हो, आपको शुद्ध हवा मिलती हो, वहाँ पर करेंगे तो और अच्छा है। ध्यान देंगे कि आसपास किसी तरह की कोई गंदगी नहीं हो, कोई स्मेल नहीं हो, तो ज़्यादा लाभ आपको मिलेगा। जब आप इसके तीन राउंड पूरे कर लें तो उसके बाद दो से पाँच मिनट आप एकदम शांत आराम से बैठ जाएं, अपनी श्वास को आते जाते देखें और उसके बाद पाँच मिनट के लिए लेट जाएं शवासन में और उसके बाद ही अपनी कोई और एक्टिविटी आप करें। तो आइए अब समझते हैं कि जिन लोगों का ऑपरेशन हो चुका है, जिन लोगों के हार्ट में स्टेंट डल गया है, कोई सर्जरी हुई है, उनको अगर कुछ ब्रीदिंग टेक्निक से फ़ायदा हो सकता है तो वो क्या ब्रीदिंग टेक्निक हो सकती है, आइए जानते हैं। तो अगेन आपको प्रोसेस वही फॉलो करना है। सूक्ष्म व्यायाम करके आप अर्ध सिद्धासन में बैठ जाइए। अर्ध सिद्धासन में नहीं बैठ सकते तो कुर्सी पर बैठ जाइए, बेड पर बैठ जाइए, सोफ़ा पर बैठ जाइए, जो भी कंफर्टेबल पोजीशन हो उसमें आप बैठ जाइए। और अपने हाथों को इस तरह से खुला रखेंगे अपने लेग्स के ऊपर, एल्बो शोल्डर्स को रिलैक्स रखिए, कमर गर्दन को सीधा रखिए और हल्के से आंखें बंद कर लेंगे। आंखें बंद करने के बाद एक से दो मिनट अपनी आती जाती श्वास पर ध्यान लगाएंगे। श्वास आ रही है, बाहर जा रही है, आप अंदर आते हुए भी देख पा रहे हैं, बाहर जाते हुए भी देख पा रहे हैं। तो इस तरीके से देखना है जैसे कि आप श्वास के साथ जुड़ गए। किसी भी तरह की मूवमेंट, कोई भी गति हुई तो आप उसको देख पा रहे हैं। हल्का सा भी श्वास अंदर गया तो आपने देखा, बाहर गया तो आपने देखा। इस तरीके से आती जाती श्वास को जब हम देखते हैं तो अपने आप मन थोड़ा सा शांत हो जाता है और मन आपका और मन आपका इस प्रेजेंट मोमेंट में आ जाता है, वर्तमान काल में आ जाता है, उलझाव से बाहर आ जाता है। क्योंकि मन की तो टेंडेंसी है कि वो हमेशा पास्ट और फ्यूचर में दौड़ता रहता है, श्वास हमेशा इस पल में है। तो जब आप श्वास को देखते हैं तो आपका मन भी इस पल में आ जाता है, इस मोमेंट में आ जाता है। तो एक से दो मिनट श्वास को देखने के बाद आप थोड़े से स्थिर हो जाते हैं, आपका मन एकाग्र होने लगता है। जब एक से दो मिनट आप अपनी श्वास को देख लें तो आपको एक अनुपात दो, एक अनुपात दो इस रेशो में श्वास को अंदर और बाहर करना है और कोई मुद्रा नहीं लगानी है, हाथ खुले रखने हैं। तो अगर हम देखें एक अनुपात दो, अगर आपको चार सेकंड लगते हैं श्वास भरने में तो आठ सेकंड लेंगे श्वास को बाहर छोड़ने में। अगर आपको लगते हैं पाँच सेकंड श्वास को भरने में तो दस सेकंड लेंगे श्वास को बाहर छोड़ने में। एक बार देखते हैं, चार सेकंड श्वास भरने में मैंने लिए, अब आठ सेकंड श्वास बाहर छोड़ने में।
आठ सेकंड कंप्लीट होते ही फिर से श्वास भरेंगे। तो सात बार एक अनुपात दो, श्वास भरी, दुगना समय लेते हुए श्वास बाहर, फिर से श्वास भरी, दुगना समय लेते हुए श्वास बाहर। तो कहने का मतलब है श्वास को बाहर छोड़ने में समय लेना है, आपको जल्दी से श्वास को बाहर नहीं छोड़ना है, थोड़ा समय लेना है। धीरे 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 श्वास बाहर जा रहा है, फिर धीरे धीरे श्वास भरिए और उससे दुगना समय लेते हुए श्वास को बाहर छोड़िए। इस तरह की रिदम जब आप श्वास के साथ फॉलो करेंगे, आप देखेंगे कि आपका ब्लड प्रेशर नॉर्मल हो जाएगा। आपके हार्ट के लिए बहुत काम का ब्रेथ का रिदम है। तो इसको आप लेट करके भी कर सकते हैं कभी, लेकिन बैठ करके pranayama की तरह करेंगे तो ज़्यादा लाभ होगा, खुली हवा में करेंगे ज़्यादा लाभ होगा। तो I hope आपको इस वीडियो में काफ़ी जानकारी मैंने दे दी है। अगर आपको भी लगता है कि ये जानकारी आपके काम की है तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए और जिन लोगों को इस तरह की प्रॉब्लम्स हैं तो उनके साथ तो ज़रूर से शेयर करिए ताकि सबको लाभ हो। और अगर आपके कोई सवाल हैं, कोई डाउट है तो आप कमेंट में लिख सकते हैं। अगर समय लगा तो एक और वीडियो बना करके उसका जवाब दे सकते हैं या कमेंट में ही आपको रिप्लाई करके उसका जवाब दे सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुभकामनाएं, सबका भला हो।